हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Filmy Box Office पर। तो बात करेंगे आज इस वीडियो में एक बार फिर से बॉलीवुड की नहीं बल्कि इंडियन सिनेमा की एक और upcoming historical periodical drama film, जिसमें कि स्टोरी दिखाई जाएगी एक क्वीन की। जी हाँ, जिसने कि पठानों पर काफ़ी लंबे वक्त तक राज किया और इस क्वीन का नाम है भाई साहब भाई साहब Nayika Devi. Nayika Devi the warrior queen ये फिल्म रिलीज़ होने जा रही है 6 मई से दुनिया भर के सभी थिएटर्स में। कहने को एक गुजराती फिल्म है और यकीन मानिएगा ये एक हिस्टोरिकल पीरियडिकल ड्रामा फिल्म है जो कि सेट की गई है ट्वेंटी बोले तो ट्वेल्थ सेंचुरी के हिसाब से। अगर बात करें फिल्म को लेकर तो फिल्म में आपको लीडिंग में नजर आएंगी फीमेल लीड में खुशी साहा और इनके अपोजिट नजर आएंगे मनोज जोशी। वहीं पर इसको डायरेक्शन दिया है नितिन जी ने। अगर बात करें फिल्म को लेकर तो फिल्म हिस्टोरिकल है, पीरियडिकल ड्रामा है। देखना ये इंटरेस्टिंग होगा कि ये फिल्म क्या बेंचमार्क हासिल करती है, ये फिल्म हिट होती है या फिर फ्लॉप। अगर बात करें फिल्म को लेकर तो यकीन मानिए ये फिल्म काफ़ी कमाल की होने वाली है, क्योंकि ये फिल्म बहुत कुछ समझाएगी, बहुत कुछ दिखाएगी और इंडिया की नहीं बल्कि दुनिया की पहली फीमेल वॉरियर इस फिल्म में आपको नजर आएगी। यकीन मानिए ये फिल्म काफ़ी धमाल की होने वाली है। लेकिन आपको बता दूँ, जिस दिन ये फिल्म रिलीज़ हो रही है मुझे लगता नहीं है कि इस फिल्म को उतनी ज़्यादा स्क्रीन्स मिल पाएंगी इंडिया में। गुजरात में तो ये फिल्म चलेगी, डेफिनेटली चलेगी। बोल इसलिए रहा हूँ मैं ये बात क्योंकि 6 मई को काफ़ी सारी बड़ी-बड़ी फिल्में रिलीज़ हो रही हैं, तो चांसेस कम है कि इसको थोड़ी स्क्रीन्स मिल पाएँ। वेल, आपकी ओपिनियन क्या है फिल्म को लेकर, कमेंट में आपकी राय मेंशन कर सकते हो। आपके हिसाब से ये फिल्म हिट होगी या फिर फ्लॉप, कितना ये कलेक्शन कर सकती है, 5 करोड़, 10 करोड़, 15 करोड़, 20 करोड़ क्लोजिंग के वक्त तक। आपकी राय जो भी हो मेंशन करते रहिएगा आपके अपने कमेंट सेक्शन में। Thank you guys for watching, keep supporting, bye bye, take care.